एक चर का मान देने पर बीजीय व्यंजकों को हल करना। उदाहरण, आज हम देखेंगे एक चर यानी variable का मान देने पर बीजीय व्यंजकों यानी algebraic expression को हल करने के उदाहरण। पिछली वीडियो में हमने बीजीय व्यंजकों को हल करने के बारे में पढ़ा जब उनके एक चर का मान दिया हो। आइए अब कुछ उदाहरणों की मदद से इसे और अच्छे से समझें। उदाहरण एक, सुमित के पास y गुलाब है और उसके भाई अमित के पास उसके दो गुने से पांच गुलाब अधिक है। यदि y बराबर दो है तो कुल गुलाबों की संख्या ज्ञात कीजिए। जैसा कि हम जानते हैं, सुमित के पास गुलाबों की संख्या y है और उसके भाई अमित के पास उसके दो गुने से पांच गुलाब अधिक हैं। अतः अमित के पास कुल गुलाबों की संख्या होगी बराबर दो गुना y जमा पांच बराबर दो y जमा पांच। तो गुलाबों की कुल संख्या होगी बराबर y जमा दो y जमा पांच बराबर y जमा दो y जमा पांच। इस व्यंजक को सरल करने पर हमें प्राप्त होगा बराबर तीन y जमा पांच। जैसा कि हम जानते हैं कि y का मान दो है, तो y के स्थान पर दो रखने पर प्राप्त होगा बराबर तीन गुना दो जमा पांच बराबर छह जमा पांच बराबर ग्यारह। अतः कुल गुलाबों की संख्या होगी ग्यारह। उदाहरण दो, निम्नलिखित व्यंजक को सरल कीजिए तथा इनके मान ज्ञात कीजिए जब x का मान घटा तीन है। चार गुना x जमा एक जमा दो x घटा दो। इस व्यंजक को सरल करने पर हमें प्राप्त होगा बराबर चार x जमा चार जमा दो x घटा दो। समान पदों को पुनर्व्यवस्थित करने पर प्राप्त होगा बराबर चार x जमा दो x जमा चार घटा दो। समान पदों को हल करने पर प्राप्त होगा बराबर छह एक्स जमा दो। अब इस व्यंजक में x का मान घटा तीन रखने पर प्राप्त होगा बराबर छह गुना घटा तीन जमा दो बराबर घटा अठारह जमा दो बराबर घटा सोलह। अतः हमारा उत्तर होगा घटा सोलह।
उदाहरण तीन, दिए गए व्यंजक में x का मान तीन हो तो व्यंजक का मान ज्ञात कीजिए। X की घात तीन जमा दो एक्स की घात दो जमा पाँच। अब हम इस व्यंजक में x के स्थान पर तीन लिखेंगे तो हमें मिलेगा तीन की घात तीन जमा दो गुना तीन की घात दो जमा पाँच। यहाँ पर तीन की घात तीन होगा तीन गुना तीन गुना तीन बराबर सत्ताईस और दो गुना तीन की घात दो होगा दो गुना तीन गुना तीन बराबर अठारह। अतः सत्ताईस जमा अठारह जमा पाँच बराबर पचास। तो आज हमने देखा एक चर का मान देने पर बीजीय व्यंजकों को हल करने के उदाहरण। अब अगली वीडियो में हम इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं के बारे में जानेंगे। धन्यवाद।